नमस्कार साथियों, जैसा कि आप देख रहे हैं ग्रुप डी का रिजल्ट बोर्ड वाइज बोर्ड देता जा रहा है और एक बड़ी खबर आ रही है। यहाँ रेलवे भर्ती बोर्ड कलकत्ता का भी रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें कट ऑफ आप देख सकते हैं, जो परसेंटाइल स्कोर जो है 96 के आसपास है, जनरल का, एससी का 90, एसटी का 83, ओबीसी का 94 और ईडब्ल्यूएस 85। तो ये परसेंटाइल स्कोर पे ध्यान नहीं दीजिएगा। मेन जो आपका कट ऑफ है वो ये है, जो आपका नॉर्मलाइज्ड मार्क्स आ रहा है ये मेन है। इसमें यूआर की कट ऑफ जो है 69 गई है, एससी का कट ऑफ 58, एसटी का कट ऑफ जो है 48 और ओबीसी का कट ऑफ जो है 65 गई है। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इस जोन का जो है 50.46 जो है इसका कट ऑफ गया है। वही एक्स सर्विसमैन की बात करें तो एक्स सर्विसमैन की का रिजल्ट का जो परसेंटाइल देख सकते हैं आप 75, 64, 66, 63। फाइनली मार्क्स की बात करें अगर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स तो 40, 30, 31, 30 आप CATEGORY WISE आप देख सकते हैं। वहीं बात करते हैं नेक्स्ट जोन की, भुवनेश्वर की। तो भुवनेश्वर की कटअप की बात करें तो देखते हैं जो परसेंटाइल स्कोर्स जो है यूआर का 96, एससी का 88, एसटी का 84, ओबीसी का 93 और ईडब्ल्यूएस का 88। तो ये परसेंटाइल स्कोर है। बाकी आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स जो है 66, 49, 44 और 58 है। यह जो है जनरल का 66 गया है यहाँ पे, जिनका, जिन बच्चों का 66 जनरल में उनका नंबर बच रहा था उनका रिजल्ट हुआ है। एससी का देख सकते हैं 49 पे हुआ है, एसटी 44 पे और ओबीसी 58 पे। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात करें तो भुवनेश्वर का कटऑफ जो है 48 गया है। और वही एक्स सर्विसमैन की बात करें तो एक्स सर्विसमैन का आप देख सकते हैं परसेंटाइल स्कोर क्या है, 80, 72, 74, 70। यह जो है यूआर, एससी, एसटी और ओबीसी, इसमें नंबर आप देख सकते हैं मात्र जो है 40 नंबर पे जो है इनका रिजल्ट हुआ है एक्स सर्विसमैन वालों का नॉर्मल। फिर जो है एससी का सेवन थर्टी वन, एसटी का 33 और ओबीसी का 30। इसी प्रकार दो, दो बोर्ड का और रिजल्ट दिया गया है, वो देख लेते हैं। देख सकते हैं गुवाहाटी का कटअप गया है, जिसमें आप नॉर्मलाइजेशन मार्क्स 60, जनरल का, एससी का फोर्टी सेवन, एसटी का 36, ओबीसी का 50। और वही ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यहाँ 40 गया है कट ऑफ। परसेंटाइल स्कोर पे भी ध्यान नहीं दीजिएगा, परसेंटाइल मार्क्स पे भी ध्यान नहीं दीजिएगा। जो आपका प्रॉपर स्कोर है, जो आपका ये नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, जो यह नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है आपका, नॉर्मलाइजेशन मार्क्स वही इंपॉर्टेंट है। और चौथा बोर्ड का देखते हैं, rrb भोपाल का आप देख सकते हैं कट ऑफ क्या है। तो इसका जो है नॉर्मलाइजेशन मार्क्स 65 जनरल का, एससी का 49, एससी का 44, वहीं ओबीसी की बात करें तो 58, वहीं ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ जो है 40 गया है यहाँ पे। एक्स सर्विस मैन की बात करें तो नॉर्मलाइजेशन मार्क्स 41, जिनका 41 नंबर था उनका रिजल्ट हुआ है जनरल में। एससी 30, एसटी 31 और ओबीसी जो है 30 इनका जो है मार्क्स पे चयन किया गया है। कोई बच्चा डरेगा नहीं, जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है कोई टेंशन नहीं लेंगे। 2024 चुनाव के मद्देनज़र रखते हुए आपको जो है नई वैकेंसी, न्यू वैकेंसी का अपडेट दिया जाएगा। और जहाँ तक इन सब रिजल्ट की बात रही तो 27/12 से पहले रेलवे एक ऑफिशियल, ऑफिशियल साइट ओपन करेगा, जिस पर जो है सभी बच्चों का नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कितना नंबर हुआ है, कितना नंबर उनका बच रहा है, कितना पे रिजल्ट दिया गया है, सभी शो किया जाएगा। और यह जो है 27 से पहले और 1 जनवरी तक जो है, 1 जनवरी 2023 नया साल तक आप यह जो है लिंक रहेगा, तो सभी ध्यान देंगे इस पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें।